Hello friends, welcome to super technicals. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे pnb whatsapp banking के बारे में कि pnb whatsapp banking में हमें क्या-क्या सुविधाएं pnb बैंक दे रहा है और कैसे हम इस पर रजिस्टर्ड करेंगे और कैसे इसकी फैसिलिटीज़ को यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, काफ़ी सिंपल प्रोसेस है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसके लिए सबसे पहले हमें अपने फ़ोन पर pnb whatsapp banking को सेव करना पड़ेगा। तो चलिए चलते हैं फ़ोन के स्क्रीन पर और अपने कॉन्टैक्ट में यहाँ प्लस के ऊपर टैप करके एक नंबर को हम सेव करेंगे। तो पहले यहाँ पे हम नाम लिख लेते हैं, pnb व्हाट्सअप लिख लेंगे यहाँ पे, और उसके बाद मैं आपको नंबर यहाँ पे बता देता हूँ। आपको प्लस नाइन वन लगा के नंबर को सेव करना है। इसके बाद आप लिखेंगे plus nine one and then उसके बाद नाइन टू सिक्स फोर जीरो और नाइन टू सिक्स फोर जीरो। इस नंबर को आपको अपने फ़ोन पे सेव कर लेना है। तो चलिए इसे मैं सेव कर ले रहा हूँ और सेव कर, करने के बाद आपको व्हाट्सअप में जाना है, नहीं तो व्हाट्सअप डायरेक्टली बगैर सेव नंबर को शो नहीं करता। तो अब चलिए हम व्हाट्सअप में चलते हैं और व्हाट्सअप में यहाँ पे हमें सर्च करना है pnb व्हाट्सअप। तो क्योंकि हमने सेव किया है तो ये डायरेक्ट यहाँ पे हाईलाइट हो जाएगा, pnb लिखेंगे तो हाईलाइट हो जाएगा। इसके ऊपर टैप करेंगे। अब यहाँ पे आपको केवल हाई लिख के एक बार सेंड करना है, तो ये एक लिंक भेजेगा, उस लिंक से आपको वेरीफाई करना है। तो देखिए ये हमने हाई लिखा और ये थोड़ा सा वेट करेंगे तो रिटर्न में आपको वेलकम मैसेज और एक लिंक देगा। तो चलिए थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा ऊपर स्क्रॉल कर रहा हूँ और ये इस लिंक के ऊपर टैप करेंगे और ये वेरीफाई वन टाइम करेगा। ये वन टाइम आपको करना पड़ता है। देखिए लिंक वेरीफाई हो जाएगी। अब चलिए ऊपर की ओर थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे हमें अब लैंग्वेज चूज़ करने को बोलेगा। तो चलिए लैंग्वेज चूज़ कर लेंगे आप अपने चॉइस के हिसाब से। मैं यहाँ पे इंग्लिश चूज़ कर रहा हूँ तो इंग्लिश चूज़ करेंगे, देन सेंड के ऊपर टैप करेंगे। देखिए मैसेज सेंड होगा। अब रिटर्न मैसेज आएगा एक O T P, O T P से वेरीफाई करने के लिए आपको मोबाइल नंबर को। तो आपको यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ही यूज़ करना है, नहीं तो ये होगा नहीं। तो अब ये आपको ओटीपी को यहाँ पे सबमिट कर देंगे आप। चलिए ये मैं सबमिट कर दे रहा हूँ। अब इसके बाद ये अपडेट के लिए बोल रहा है तो मैं यहाँ पे नो कर दे रहा हूँ कि आपको pnb की अपडेट्स चाहिए कि नहीं चाहिए। तो यहाँ नो कर दिया मैंने। यहाँ पे आपको ऑल सर्विसेज का ऑप्शन मिल जाएगा। तो चलिए ऑल सर्विसेज वाला ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं। देखिए अब यहाँ पे आपको इतनी सारी सर्विसेज pnb देता है। तो मैं यहाँ पे आपको अकाउंट रिलेटेड सर्विस वाला ऑप्शन पहले चूज़ करके इसे सेंड कर देते हैं। तो देखिए इसमें क्या-क्या ऑप्शंस मिलेंगे आपको। ये देखिए ये आ गया है यहाँ पे आपको अकाउंट क्वेरीज नाम से, तो इसको सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे आपको देखिए balance inquiry, mini statement, chequebook request और स्टॉप चेक, ऐसे करके बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो अभी हम लास्ट फाइव ट्रांजैक्शंस को पहले चेक करते हैं कि कैसे काम करता है। सेलेक्ट करने के बाद सेंड करेंगे और देखिए ये हमारे लास्ट फाइव ट्रांजैक्शंस यहाँ पे शो हो जाएंगे। जैसे हम एटीएम से निकालते हैं तो इसके लिए हमें एटीएम की आवश्यकता पड़ती है, पर यहाँ हम व्हाट्सअप से ही ये सारी चीज़ें जान सकते हैं। अब चलिए यहाँ से हम बैक चल के दूसरा ऑप्शन बैलेंस इंक्वायरी कर लेते हैं। तो चलिए यहाँ से हम बैक चलते हैं, वापस से हम अकाउंट क्वेरीज में ही जाएंगे, अकाउंट क्वेरीज का ऑप्शन चूज़ करेंगे एंड देन सेंड करेंगे। अब यहाँ पे आपको बैलेंस इंक्वायरी चूज़ किया एंड देन सेंड किया तो देखिए ये हमारी बैलेंस इंक्वायरी बता दिया इसने, मैसेज रिटर्न में एक दिया। ये हमारा अट्ठाईस सौ उन्नीस रुपये के आसपास बैलेंस है। इस प्रकार हम बहुत ही आसानी से व्हाट्सअप के इस फीचर को यूज़ करके अपने अकाउंट के बारे में काफ़ी कुछ जान सकते हैं। फ्रेंड्स, यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching video.